अस्सलाम वालेकुम students, how are you all? कैसे हैं आप लोग सब और कैसे हैं आपके घर वाले सब? आप लोग अपना भी ख्याल रख रहे हैं और घर वालों का भी। वेरी गुड। आपको जैसे कि आपको मैंने आपका जो न्यू काम है बेटा होमवर्क आपको शेयर कर दिया था, उसके अकॉर्डिंगली आपका जो साइंस का है, अब हम सेकंड चैप्टर पढ़ रहे हैं। It's a class of your science class, ठीक है, साइंस की क्लास है आज हमारी, ठीक है, रिमेंबर this thing. आज हम पढ़ेंगे यूनिट टू, उसमें आपके होमवर्क में यूनिट टू दिया हुआ है, food and balance diet. Last previous homework में हम यूनिट वन कर चुके हैं, that is called the human body, ठीक है। I think so you have learn it, मेरा ख्याल से आप लोगों ने इसको याद कर लिया है। Very good, if you have learn, और अगर आपने नहीं किया तो काइंडली उसको लर्न कर लें ताकि आपके पास बर्डन ना ज़्यादा हो जाए कि एकदम भी अच्छा ये चैप्टर भी स्टार्ट हो गया तो अभी तो मैंने पिछला ही नहीं लर्न किया, तो साथ साथ आप लोग ये वो लर्न करना शुरू कर दें, ठीक है। आज का जो आपका यूनिट टू है food and balance diet, मेरा ख्याल से खाने के तो सभी शौकीन है, ठीक है, फूड यही है ना। अब नेक्स्ट जो सवाल हमारे जहन में उठता है, थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगी टू थ्री पेजेस का, ताकि आप उसकी घर में बैठ के रीडिंग करेंगे और आपको समझ आ जाएगी कि मैंने आपको वीडियो में क्या शेयर किया है। My first question है, why do we need food? आपने कभी ये सोचा है कि आपको खाना क्यों चाहिए, हम क्यों खाते हैं, हम ना खाएं ऐसा हो सकता है? तो क्या करता है फूड, आपकी क्या हेल्प करता है? आपको जिंदा रखता है, टू लिव एंड ग्रो, यानी आपको बड़ा करने के लिए, खाने के लिए, टू गिव एनर्जी ऑल्सो, ठीक है। तो हम क्यों खाना खाते हैं? जिंदा रहने के लिए, बड़े होने के लिए, और क्या करने के लिए, एनर्जी गेन करने के लिए, ठीक है। इस पिक्चर में आप देख रहे होंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड्स है। कभी हम सम टाइम मिक्स ले लेते हैं, कभी इसमें से हम कोई एक ले लेते हैं, ठीक है। फूड ये है। अब what is a balance diet, next question हमारे आपके इसी पेज नंबर 11 पे आपका है वर्ड है बैलेंस डाइट। अब फूड के बाद आपका जो सेकंड वर्ड आता है that is called balance diet. अब बैलेंस डाइट क्या है? क्या हमने उसको वेट मशीन में बैलेंस करके खाना है? No, balance diet means eating the right variety of food in the right amount. अब ये नहीं है कि मुझे बस दूध की ही चीज़ें या मिल्क ही पसंद है तो बस मैं दूध ही पीता जाऊं और मैं कोई सब्जी ना खाऊं, और या मुझे अगर सब्जी बहुत पसंद है तो मैं गोश्त ना खाऊं, और या अगर मुझे गोश्त पसंद है तो मैं कोई सब्जी ना खाऊं, ठीक है। तो ये नहीं होना चाहिए, आपको हर चीज़ के अमाउंट, वेराइटी ऑफ फूड होनी चाहिए, अमाउंट होनी चाहिए। ये नहीं कि आप गोश्त बहुत ज़्यादा खा रहे हैं तो जी सब्जी कम खा रहे हैं। आपका क्या होना चाहिए, उसकी वेराइटी होनी चाहिए आपके खाने में और राइट अमाउंट, ये नहीं कि एक चीज़ बहुत ज़्यादा ले रही हो और दूसरी चीज़ कम ले रही हो। इसको हम कहते हैं बैलेंस डाइट, यानी हर चीज़ की क्वांटिटी हो। इस लिहाज से फूड को डिवाइड कर दिया है ग्रुप्स में। अब food can be divided into groups according to what they do for the body. अब वो हमारे जिस्म के लिए क्या करते हैं? अगर मैं गोश्त खा रही हूँ तो वो हमारे जिस्म में क्या काम करे, या अगर मैं खाली दूध की चीज़ें पी रही हूँ, मिल्क आइटम्स ले रही हूँ, तो वो मेरी जिस्म में, बॉडी में आपकी क्या हेल्प कर रहे हैं। तो इसलिए हमने उस लिहाज से ग्रुप्स को डिवाइड कर दिए। अब मैं यहाँ पे आपके ग्रुप्स के नेम शेयर करूंगी। कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट क्या है? हमारा major source of quick energy है, यानी एक ऐसा ये क्विक एनर्जी है। कार्बोहाइड्रेट खाने से हमें फ़ौरन एकदम जल्दी से एनर्जी हमारी बॉडी को मिल जाती है। इसमें आप देख रहे हैं चीज़ें शामिल हैं सारी। नेक्स्ट है डाइटरी फाइबर। ये क्या करती है? It helps to move the waste through the digestive system. ये आपके जो वेस्ट मटेरियल वो डाइजेस्टिव सिस्टम से मूव करती है, उसको मूव करती है, उसको निकालती है, ठीक है। इसका काम ये है। अगर आप लेते हैं प्रोटीन्स, प्रोटीन्स क्या होते हैं? Body building food. अब हम कहते हैं अगर अच्छा आपको वीकनेस हो रही है, चलो जी दूध पी लो, गोश्त खा लो, थोड़ी सी ताकत आ जाएगी, या आपके जो आपके सेल्स हैं वो बनेंगे, तो ये क्या है? Body building food. Next is fats food. Fats foods में आप देख रहे हैं मोस्टली कुछ आपको जंक फूड भी नजर आ रही है, यानी कीप the warm body. इसका सिर्फ काम ये है कि आपके जिस्म को गर्म रखते हैं, ठीक है, आपके जिस्म में एनर्जी देता है, एनर्जी ये भी देता है। These are the all the parts of all the groups of food. Clear this thing? यहाँ तक आपको ये आपको मैंने सारे आपको ग्रुप्स दिखाए हैं जो सारे क्या है डिवाइड किए हुए हैं फूड के। क्लियर दिस थिंग? यहाँ तक क्लियर हो गया? यहाँ तक क्लियर है बेटा? ये आपके पेज नंबर है थर्टीन तक का ये काम है यहाँ तक का, ठीक है। आपने घर में इस पेज तक थर्टीन पेज तक आपने रीडिंग करनी है। थर्टीन पे जो बुक वर्क आपको दिया हुआ है you have to solve it. I am I share with you, मैं आपको शेयर करूंगी, ठीक है। फिर उसके अलावा हम थोड़ा सा और काम भी करेंगे आज का, ठीक है। और ये आपने अच्छी तरह रीडिंग करनी है। If there is anything confusion, कोई भी किसी भी चीज़ में आपको कंफ्यूजन होगी तो बेटा आपने you can ask me in a group, मुझसे पूछें तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। Because it's a new chapter for you. आपने पेज नंबर थर्टीन, ट्वेल्व और अलेवन की रीडिंग अच्छी तरह करनी है इसको वीडियो को देखने के बाद। फिर अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होती है तो आपने बेटा मुझसे पूछना है, क्योंकि ये न्यू चैप्टर है। जब आपका क्लियर हो जाएगा तो हमें क्वेश्चन और इसका जो ऑब्जेक्टिव है करना आसान हो जाएगा। Thank you.